अमर्मणी और उनकी पत्नी की रिहाई का जो मामला था वो सुप्रीम कोट पहुंचा और यहाँ पर सुप्रीम कोट ने फिलहाल अमर्मणी और उनकी पत्नी की रिहाई पर रोक लगाने से इंकार किया है सुप्रीम कोट ने मदुमिता की बहन की याचिका पर नोटेस जारी कर जवाब अब इस मामले में मांगा है आठ हफते में जवाब मांगा है और सुप्रीम कोट ने याचिका करता से कहा कि अगर आप से सहमत होंगे तो वापस जेल भेज देंगे मेरी यहीं उम्मीद है कि अमरमणी को जेल भेजा जाए और उनकी जो अमरकैत की सजा है वो पूरी की जाए और वो अपनी सजा अस्पताल में नहीं काटे तो यही मेरा कहना है और गवर्नर सहाब से मेरा यही निवेदन है कि उनको ब्रमित करके जो आदेश कराया गया है वो गलत है ब्रश्ट अधिकारियों ने गलत रिपोर्टे बनाई हैं क्योंकि जो मेरे पास कागज़ जो हमने चिठीयों के द्वारा सबको दिये हैं वो यह साबित करते हैं कि बारा सालों से अमर्मणी मदूमणी जेल गया ही नहीं अभी देखिए मानिये यह रिहाई के जो जेलों में कार्ड के आधार पर उनके विवार के आधार पर इस पर आज सुप्रीम कोट में जो है वो इस मामले को सुना गया या चिका करता ने सुप्रीम कोट में इसे सुप्रीम कोट ने कहा कि आप से सहमत हुए तो वापस जेल जो हूँ भीज़ दे गे याटि के करता से उने कहा और जवाब यह वो मांगा गया है आठ हथा वर हस्ते में इस मामले में हमारे से गेंगे अषिध भार गव हमारे साहथ हैं लेकिन सुप्रीम कोट ने कहा कि फिलाल इस तरह दखल नहीं दे सकते लेकिन अगर आपकी दलीलों से सहमत हुए कि अमरमनीतिर पार्टी और उनकी पत्नी को रिहाई किस तरह नहीं दे चाहिए तो हम उन्हें वापत जेल भेज देंगे यानि सुप्रीम कोट ने बताने की कोशिश की है कि अदालत के पास इतनी शक्तियां एकना अदिकार है कि जो गलत रिहाई होती है अगर ऐसा पायगा तो उन्हें वापत जेल भेज देंगे इसलिए सुप्रीम कोट ने परिक्टर करने का फैसला जरूर किया है सरकार को नोटिस जारी किया है आठ हफते का समय दिया गया है उस सरकार को जवाब दागे करने के लिए और सुप्रीम कोट आगे इस मामले के सुनवाई करेगा लेकिन फिलाल उनकी रिहाई पर कोई रोक नहीं है और जिस तरह की सुपना रही है कि राजय पाल ने रिहाई क कर दागे लिए